राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा आयोजित निष्ठा 2020-21 के ऑनलाइन प्रशिक्षण में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। प्रशिक्षण के इस भाग में हम मॉड्यूल 15 पूर्व प्राथमिक शिक्षा के जिस सत्र पर आगे चर्चा करेंगे, वह है पूर्व प्राथमिक शिक्षा में शिक्षण शास्त्र। मॉड्यूल के इस सत्र में आप जानेंगे कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा क्या होती है, बच्चों के लिए इसका क्या महत्व है और साथ ही हम इस बात पर भी ध्यान केंद्रित करेंगे कि बच्चे कैसे सीखते हैं और इस आयु वर्ग के साथ किस तरह के शिक्षण को अपनाने की आवश्यकता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आइए इस सत्र के प्रशिक्षण प्रतिफल जान लें। इस सत्र के अंत में प्रतिभागी पूर्व प्राथमिक शिक्षा की आवश्यकता और महत्व को समझने में सक्षम होंगे। पूर्व प्राथमिक शिक्षा में शिक्षण शास्त्र के जरूरी घटकों के पारस्परिक संबंध को समझ पाएँगे। कक्षा शिक्षण के दौरान कक्षा में विभिन्न गतिविधि क्षेत्रों का कुशलतापूर्वक संचालन कर सकेंगे। बच्चों के विभिन्न विकासात्मक क्षेत्रों के लिए खेल गतिविधियों का आयोजन सुगमतापूर्वक कर पाएँगे और बच्चों के लिए रुचिपूर्ण, उपयोगी एवं गतिविधि आधारित परिवेश सहजता से निर्मित कर सकेंगे। पूर्व प्राथमिक शिक्षा में शिक्षण शास्त्र के प्रति एक बेहतर समझ विकसित करने के उद्देश्य से इस सत्र में जिन मुख्य बिंदुओं को शामिल किया गया है, उनमें से पहला है पूर्व प्राथमिक शिक्षा, दूसरा है गतिविधि क्षेत्र, जिन्हें हम प्रायः सीखने के केंद्र के नाम से जानते हैं, तीसरा बिंदु है बच्चे कैसे सीखते हैं और चौथा महत्वपूर्ण बिंदु है संपूर्ण बच्चे का विकास। अब आइए इस सत्र को आरंभ करते हुए सबसे पहले पूर्व प्राथमिक शिक्षा को समझें, जिसके अंतर्गत हम पूर्व प्राथमिक शिक्षा, इसके महत्व एवं आवश्यकता के साथ-साथ पूर्व प्राथमिक शिक्षा की समस्याओं और उनके समाधान पर भी बात करेंगे और साथ ही वर्तमान परिस्थितियों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा में एक शिक्षक की भूमिका को भी निकटता से जानेंगे।
तो आइए समझें पूर्व प्राथमिक शिक्षा किसे कहते हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा तीन से छः वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों के लिए एक कार्यक्रम है और इसमें विशेष आवश्यकता वाले व वंचित समूहों के बच्चे भी शामिल होते हैं। यह बच्चे की सामाजिक, भावनात्मक, संज्ञानात्मक और शारीरिक आवश्यकताओं के बारे में ध्यान देते हुए उसके समग्र विकास पर ज़ोर देता है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा आगे चलकर आजीवन सीखने और सबका ध्यान रखने के लिए एक ठोस आधार प्रदान करती है। किसी भी बच्चे के जीवन के लिए प्रारंभिक वर्षों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि तंत्रिका विज्ञान के क्षेत्र में हाल में हुए शोधों के अनुसार पाँच वर्ष की आयु तक बच्चे के मस्तिष्क का 90 प्रतिशत विकास हो चुका होता है और साथ ही आरंभिक वर्ष सबसे अधिक प्राथमिकता वाले वर्ष होते हैं। किसी भी बच्चे के जीवन काल के पहले छह वर्षों में विकास अन्य अवस्थाओं की तुलना में अधिक तेज़ी से होता है। शुरुआती वर्षों में सीखने के लिए मस्तिष्क सबसे अधिक लचीला और अनुकूल होता है और इस आयु में सीखी गई बातों का प्रभाव दीर्घकालीन होता है। अब आइए पूर्व प्राथमिक शिक्षा के महत्व को रेखांकित करती हुई एक गतिविधि देखें, जिसका नाम है बचपन की वो बातें। इस गतिविधि में प्रतिभागियों से बचपन के उन दिनों की बातें याद करने को कहा जाता है, जिन्हें उन्होंने अपने जीवन काल के शुरुआती वर्षों के दौरान सीखा था। इसमें उन्हें उस समय की कोई कहानी, कविता या किसी अनुभव को साझा करने के लिए कहा जाता है। आप पाएँगे कि प्रतिभागियों को अपने बचपन की कविता या कहानी आज भी भली भांति स्मरण है। इस गतिविधि के माध्यम से हमें यह पता चलता है कि जीवन के आरंभिक छह वर्षों के अनुभव अधिक स्थायी होते हैं और उनका प्रभाव भी जीवन पर्यंत रहता है। अपने आसपास हम देखते हैं कि तीन से छह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए इन्हीं महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए अनेक प्रकार की व्यवस्था की गई है, जिनमें से आंगनवाड़ी, बालवाड़ी, नर्सरी, प्री स्कूल और प्री प्राइमरी पूर्व प्राथमिक शिक्षा के कुछ प्रमुख स्थान हैं, जहाँ पर बच्चों को आगे की शिक्षा के लिए तैयार किया जाता है।
पूर्व प्राथमिक शिक्षा इसलिए भी जरूरी है क्योंकि यह बच्चे के प्रारंभिक विकास और सीखने के लिए आवश्यक आयामों पर बल देते हुए उन्हें एक प्राकृतिक, आनंदमयी और प्रेरक वातावरण प्रदान करती है। साथ ही सामान्य शिक्षा के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा नींव का कार्य करती है, जिसके द्वारा बच्चे आगे की शिक्षा के लिए शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक रूप से तैयार हो जाते हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के माध्यम से बच्चे नृत्य, कला, संगीत व रचनात्मक चीज़ों में बिना संकोच किए हुए भाग लेते हैं तथा बच्चे प्राथमिक कक्षाओं में प्रवेश से पहले कक्षा के सामान्य परिवेश से भी परिचित हो जाते हैं। और पूर्व प्राथमिक शिक्षा के दौरान बच्चे पेशी गतिविधियों के माध्यम से मांसपेशियों के बुनियादी समन्वय को भी सीखते हैं। अब आइए वर्तमान परिप्रेक्ष्य में पूर्व प्राथमिक शिक्षा की कुछ समस्याओं का अवलोकन करें, जो कि इस प्रकार हैं। प्राथमिक विद्यालयों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का प्रबंध न होना, पूर्व प्राथमिक शिक्षा से संबंधित विस्तृत कार्ययोजना का अभाव, पूर्व प्राथमिक शिक्षा हेतु आवश्यक परिसर व सुविधाओं का अभाव, आंगनवाड़ी केंद्रों में टीकाकरण व अन्य मातृत्व संबंधी कार्यक्रमों के चलते पूर्व प्राथमिक शिक्षा की उपेक्षा, पूर्व प्राथमिक शिक्षा को लेकर जागरूकता की कमी, पूर्व प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने हेतु पर्याप्त प्रशिक्षण की कमी और पूर्व प्राथमिक शिक्षा के संबंध में अभिभावकों के साथ बैठकों का आयोजन न होना। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के संदर्भ में इन समस्याओं को दूर करने के लिए यहाँ पर कुछ सुझाव भी दिए गए हैं, जिन्हें अपनाते हुए हम तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा को सुगम बना सकते हैं। इस दिशा में पूर्व प्राथमिक शिक्षा के सभी पक्षकारों का यह प्रयास होना चाहिए कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा केंद्रों का प्रबंध हमारे प्राथमिक विद्यालयों में सुनिश्चित हो। साथ ही इसके लिए एक विस्तृत कार्य योजना तैयार की जाए तथा परिसर व जरूरी सुविधाएँ अनिवार्य रूप से उपलब्ध हों। तीन से छः वर्ष की आयु वाले बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए शिक्षकों को समय-समय पर आवश्यक प्रशिक्षण प्रदान किया जाए और बच्चों की प्रगति की समीक्षा हेतु अभिभावकों के साथ नियमित रूप से बैठकें आयोजित की जाएँ।
अपने माता-पिता व परिवार के सदस्यों के बाद बच्चे सर्वाधिक अपने शिक्षकों के संपर्क में आते हैं। ऐसे में शिक्षक बच्चे के जीवन की आधारशिला बनाने में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। हम सभी शिक्षकों का यह प्रयास होना चाहिए कि हम बच्चों के लिए ऐसे परिवेश का निर्माण करें जिसमें सभी बच्चों के सीखने के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध हों। हम खेल आधारित ऐसी गतिविधियों का आयोजन करें जिनमें बच्चे स्वयं से प्रतिभाग करने के लिए प्रेरित हों। हमारी कक्षा की व्यवस्था इस प्रकार होनी चाहिए जिसमें बच्चों की रुचि व क्षमता का समावेश हो। हम कक्षा में ऐसा सहयोगी परिवेश सृजित करें जिसमें बच्चे खेलें, सीखें और खुशी का अनुभव भी करें। हमें बच्चों को ऐसा परिवेश प्रदान करना चाहिए जहाँ पर वे एक दूसरे से खुलकर बातचीत कर सकें, जिससे उनमें सुनने व बोलने के कौशल विकसित हों। हमें बच्चों को इस प्रकार दीक्षित करना होगा कि पूर्व प्राथमिक विद्यालय से प्राथमिक विद्यालय में बच्चे सहज पारगमन के लिए तैयार हों। हमें विशेष आवश्यकता वाले बच्चों सहित सभी बच्चों का आरंभिक वर्षों में ही समुचित अभिप्रेरण करना चाहिए और हमें स्थानीय रूप से उपलब्ध सामग्री का विकास करते हुए बच्चों के सीखने में उसका उपयोग करना चाहिए। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के दौरान आरंभिक वर्षों में औपचारिक शिक्षा से परहेज करते हुए हमें खेल आधारित गतिविधियों पर बल देना चाहिए। हम सभी शिक्षक इस प्रकार से सामूहिक प्रयास करें कि बच्चों में बेहतर स्वास्थ्य, पोषण और स्वच्छता की नींव तैयार हो। पूर्व प्राथमिक शिक्षा में एक शिक्षक की भूमिका समझ लेने के बाद आइए हम उन गतिविधियों के बारे में भी जानें जिनका पूर्व प्राथमिक शिक्षा में उचित समावेश जरूरी है। कक्षा में गतिविधि क्षेत्र या सीखने के केंद्र वह स्थान होते हैं जहां विकास के विशिष्ट क्षेत्र से संबंधित विविध हस्तपरक सामग्री बच्चों के लिए उपलब्ध रहती है। इसी तरह के कुछ प्रमुख गतिविधि क्षेत्र इस प्रकार हैं। पुस्तकालय और साक्षरता क्षेत्र, नाट्य खेलों का क्षेत्र, खोज या विज्ञान का क्षेत्र, ब्लॉक निर्माण, गणित या हस्तपरक गतिविधियों का क्षेत्र, संगीत क्षेत्र और कला क्षेत्र।
पुस्तकालय और साक्षरता क्षेत्र में बच्चों की आयु के अनुसार पत्रिकाओं बड़े बड़े चित्रों वाली कहानी व कविताओं की पुस्तकों के साथ साथ लोक कथाओं से संबंधित साहित्य को भी शामिल करें। नाट्य खेलों के क्षेत्र के अंतर्गत विभिन्न आकार प्रकार की कठपुतलियाँ, खेल खिलौने व उनसे संबंधित परिधान इत्यादि चीज़ें आती हैं। खोज या विज्ञान के क्षेत्र को पुराने पहियों, पौधों, बीजों और अन्य स्थानीय रूप से उपलब्ध सामग्री द्वारा सुसज्जित करें। ब्लॉक निर्माण के लिए अलग अलग आकृति व आकार वाले ब्लॉक्स का प्रबंध करें। गणितीय गतिविधियों के लिए पहेली चित्रों, मिलान करने वाले खेलों, मापक फीता, तराजू व बाट समेत विभिन्न ज्यामितीय आकृतियों वाले खिलौनों की व्यवस्था करें। कला से संबंधित गतिविधियों हेतु अलग अलग रंगों वाले विभिन्न कागज़, क्रेयॉन्स, पेंसिल, मार्कर, रंगीन चाक व स्लेट, रंग व ब्रश आदि चीज़ों की उपलब्धता सुनिश्चित करें और साथ ही कोलाज बनाने के लिए पुराने अखबारों व पत्रिकाओं का भी संग्रह करें। संगीत संबंधी गतिविधियों के आयोजन हेतु ढपली, बांसुरी, घंटी, टेप रिकॉर्डर और बाल कविताओं के संग्रह वाली पेन ड्राइव आदि का प्रबंध करें। अब आइए जानें कि एनसीएफ 2005 में बच्चों के सीखने के संदर्भ में क्या कहा गया है। एनसीएफ 2005 के अनुसार बच्चे विभिन्न तरीकों से सीखते हैं। अनुभव के माध्यम से, चीज़ों को बनाने और करने से, प्रयोग द्वारा, विषय वस्तु पढ़कर, एक दूसरे से चर्चा के दौरान, प्रश्न पूछकर, सुनकर और विचार करने से। साथ ही बच्चे भाषण, आंदोलन या लेखन द्वारा स्वयं को व्यक्त करते हुए व्यक्तिगत रूप से और दूसरों के साथ दोनों तरह से सीखते हैं। उन्हें अपने विकास के दौरान इन सभी प्रकार के अवसरों की आवश्यकता होती है। अब इस बात को ध्यान में रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आरंभिक बाल्यावस्था में शिक्षण प्रणाली की प्रक्रियाओं के मुख्य तीन घटक होते हैं: खेल, परस्पर संवाद और परिवेश। खेल छोटे बच्चों के सीखने की प्रक्रिया का महत्वपूर्ण घटक है। खेल के द्वारा बच्चे यह प्रदर्शित करते हैं कि वे क्या सीख रहे हैं, उनकी रुचि किस चीज़ में है और वे किस तरह के सरोकार रखते हैं। खेल को सार्वभौमिक रूप से बच्चों के सीखने का महत्वपूर्ण तरीका माना गया है।
पूर्व प्राथमिक शिक्षा में खेल को माध्यम के रूप में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान देना चाहिए, क्योंकि खेल ज्ञान बढ़ाने की दिशा में बच्चों को परिवेश एवं एक दूसरे के साथ संवाद करने के अवसर देते हैं। खेल आधारित सीखने की प्रक्रियाओं में वयस्क, बच्चों के संगी साथी, बड़े और भाई बहन बहुत ही महत्वपूर्ण और अभिन्न भूमिका अदा करते हैं। परस्पर संवाद भी तीन प्रकार का होता है, साथियों के साथ, बड़ों के साथ और भिन्न भिन्न प्रकार की सामग्री या वस्तुओं के साथ। खेल के दौरान परस्पर संवाद सीखने की दृष्टि से महत्वपूर्ण आधार प्रदान करता है, क्योंकि बच्चे अवलोकन करते हैं, एक दूसरे की नकल करते हैं और जो भी देखते हैं उसके आधार पर कुछ नया करते हैं। जब वे दूसरे बच्चों के साथ साझेदारी करते हैं, अपने खेल स्वयं बनाते हैं, समस्याओं का समाधान ढूंढते हैं, समन्वयन करते हैं, तब वे सामाजिक और भावनात्मक कौशलों का अर्जन करते हैं। नियम आधारित खेल खेलते समय बच्चों को अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी पड़ती है और इस तरह से वे आत्म नियमन करना सीखते हैं। बच्चों को मुक्त एवं निर्देशित खेलों के दौरान विविध प्रकार की सामग्री और वस्तुओं से परस्पर संवाद करने के अवसर प्राप्त होते हैं। यह सुनिश्चित कर लेना बहुत ही ज़रूरी है कि सामग्री या वस्तुएँ बच्चों की आयु व विकासात्मक स्तर के अनुरूप हों। शिक्षक और अभिभावक परस्पर संवादों के माध्यम से बच्चों के पहले से सीखे गए कौशलों के साथ संबंध स्थापित करने में मदद करते हैं। वयस्क बच्चों को दिशा निर्देश तो देते ही देते हैं, साथ ही परिवेश को कुछ इस तरह से सृजित भी करते हैं कि वह अधिगम प्रक्रियाओं को प्रोत्साहित कर पाएँ। बच्चे अपने परिवेश के साथ सतत रूप से संवाद करते रहते हैं। वे जिस किसी चीज़ को भी देखते हैं, उसे छूने की अदम्य लालसा उनमें होती है और वह इसी तरह से सीखते हैं। सीखने का परिवेश इस प्रकार का होना चाहिए जो बच्चों को अपनी ओर लालायित करे, सुरक्षित हो और अनुमान लगाने के मौके देता हो।
यहाँ पर संपूर्ण बच्चे के विकास को पाँच प्रमुख विकासात्मक क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है, जिनमें से पहला है शारीरिक व पेशीय विकास, दूसरा है सामाजिक व भावनात्मक विकास, तीसरा है भाषा विकास और आरंभिक साक्षरता, चौथा है रचनात्मक कला और सौंदर्य बोध अनुप्रयोग और पांचवा है संज्ञानात्मक विकास। अब आइए एक एक करके इन सभी विकासात्मक क्षेत्रों के विकास हेतु जिन गतिविधियों का उपयोग करना चाहिए उन्हें भी जान लें। शारीरिक और पेशी विकास के लिए बच्चों को ऐसी गतिविधियाँ कराई जानी चाहिए जो उनकी आयु के अनुसार उपयुक्त होने के साथ-साथ रुचिकर भी हों, जैसे कि बाहर खेले जाने वाले ऐसे खेल जिनसे मांसपेशियों का विकास हो सके, जैसे पकड़ना, दौड़ना, कूदना, छोड़ना, संतुलन करना आदि। बाहर खेलने के साथ-साथ एक पूर्व प्राथमिक विद्यालय वाले बच्चे के लिए दैनिक योजना गतिविधि में सामग्री के साथ अंदर खेले जाने वाले खेलों के लिए भी समय और अवसर प्रदान किया जाना चाहिए, जैसे ब्लॉक प्ले, रंग व ब्रश के साथ कला गतिविधियाँ आदि। बचपन के दौरान सामाजिक और भावनात्मक कल्याण की नींव रखी जाती है। कल्याण का यहाँ अर्थ है अच्छा शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य और खुशी एवं संतुष्टि की भावना। वयस्कों के साथ स्नेहमयी, प्यार भरे और सहयोग वाले रिश्ते भावनात्मक सुरक्षा, सकारात्मक आत्म अवधारणा और दूसरों के सम्मान के विकास के लिए महत्वपूर्ण है। मुक्त खेल गतिविधियाँ बच्चों को निर्णय लेने और दूसरों के अधिकारों और दृष्टिकोणों को समझने का अवसर प्रदान करती हैं। साथ ही बच्चों में सामाजिक व्यवहार के विकास का समर्थन भी करती हैं। अपनी रुचि व पसंद के अनुसार चलने से बच्चों में आत्मनियंत्रण, कार्य में दृढ़ता और अच्छे काम की आदतें विकसित होती हैं। भाषा विकास और आरंभिक साक्षरता को ध्यान में रखते हुए बच्चों को बात करने, सुनने और अपने अनुभव साझा करने के पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराएँ। बच्चों को कहानी सुनाने, तुकबंदी करने, संवाद बोलने और नाटक व अभिनय करने के अवसर प्रदान करें।
हम शिक्षकों को ऐसी गतिविधियाँ तैयार करनी चाहिए जिनके माध्यम से बच्चे दैनिक क्रियाकलापों को अपनी भाषा में साझा करें। कक्षा की दीवारों पर मुद्रित सामग्री, कहानियों और कविताओं के फ्लैक्स का उपयोग करें। संगीत, कला और शिल्प के माध्यम से बच्चों को आत्म अभिव्यक्ति के लिए कल्पना और रचनात्मकता के अवसर प्रदान करें। संज्ञानात्मक विकास हेतु बच्चों को ऐसी खेल सामग्री उपलब्ध कराएँ जिनके माध्यम से उन्हें रंगों, आकारों, फलों और सब्जियों में अंतर करने में मदद मिले। उन खेल गतिविधियों का प्रयोग करें जिनसे बच्चों को मिलान व तुलना करने के अवसर प्राप्त हों। अलग अलग ध्वनियों की समझ विकसित करने वाली गतिविधियों का उपयोग करें और बच्चों को परिवेशी जीव जंतुओं व पेड़ पौधों की पहचान कराने के लिए दृश्य श्रव्य संसाधनों का प्रयोग करें। आशा है आप सभी को पूर्व प्राथमिक शिक्षा पर आधारित यह सत्र पसंद आया होगा और साथ ही आपने पूर्व प्राथमिक शिक्षा से जुड़ी अनेक ऐसी महत्वपूर्ण बातें भी जानी होंगी जो आपके शिक्षण को और भी उपयोगी बनाने में सहायक सिद्ध होंगी। आप सभी को भविष्य की अनंत शुभकामनाएँ और इस सत्र से जुड़ने और धैर्यपूर्वक साथ बने रहने के लिए आप सभी का हार्दिक धन्यवाद।